कि 16 जुलाई के शाम पांच बजे से पहले वो हाई कोट अप्रोच करें और हाई कोट इस मैटर को सुनेगा और उसके बाद हाई कोट डिसाइड करेगा कि स्टे रहना है इस ओर्डर पर की नहीं रहना है लेकि हमाई तरफ से यही दलील थी कि इस ओर्डर में कोई गलती नहीं है और जो डिस्टिक जसाब का ओर्डर उसमें लिखा हुए कि स्ट्रेक्चर को बिना डैमेज किये बिना च्छती पहुचाए हुए यह सर्वेक्शन किया जाए और मुस्लिम पक्ष की तरफ से यह बहस क कि नहीं हमारी बहुत दिनों से मजज़्य चली आ रही है और उसका कैरेक्टर बगल जाएगा जो कि हम लोगों ने यह भी बताया कोट को कि ऐसा कोई डैरेक्शन नहीं है जिससे स्ट्रक्चर को डैमेज पहुचेगा पर मुस्लिम पक्ष ने सुप्रीम कोट के सामने बात लगाई है और इलाबाद हाई कोट के सामने मामला जाएगा और इलाबाद हाई कोट फिर दुबारा अफ्रेश इससे डिसाइड करेगी कि यह रोक रहनी है कि नहीं रहनी है यह और सही है कि गलत है 26 जुलाई के शाम पाँच बजे तक और यह इंट्रिम ओडर है और उससे पहले कोट ने उनको कहा है कि आप इलाबाद हाई कोट अफ्रोच करेंगे बार बार मुस्लिम पर इस चीज़ का बिलोगता है बार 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 यह भी कह रहा था कि खुदाई वहां सुरू हो गई है कि हम लोग लोग के सरकार के वकील ने यह गलत स्टेट्मेंट था के सामने मानिय तुशार मैतर साब ने कहा कि अभी खुदाई का कोई आदेश नहीं हुआ है ना महां पर खुदाई हो रही है महां पर सिर्फ और सिर्फ रेडार के जरीए सर्वेट्षेंट किया जा रहा है मैजर्मेंट किया जा रहा है मैपिंग की जा रही है जिससे स्ट्रक्चर को कोई डैमेज नहीं पहुशने वाला है पर अंजुमन इंतजामिया के जो समय दिया जाए इसलिमानी सुप्रीम कोट ने उनकी प्ली को ध्यान में रखते हुए दो दिन के उनको महलत दिये इस ओर्डर को हाई कोट में चैलेंज करने के लिए और हाई कोट इसको दो दिन के जब जैसी वो फाइल करेंगे उसको कल्सिटर करेंगी और मैं आपके सामने यह भी कहना चाहता हूं हमारी पूरी लीगल टीम हम लोग हाई कोट पहुच रहें और इसका पुर्जोर विरोध करेंगे कि उजयफा की तरफ से बार-बार यह कहा जा रहा था कि उनको समय नहीं मिला और की कॉपी नहीं मिली कोगा है विल्कुल गलाग स्टेटमेंट्स थे और हमारे जो सीनियर काउंसल ते मिस्टर शाम दिवान साब और जो केन सर्टार के वकील तो उन्होंने भी यह कहा कि मिस् कोट में बहस की जा रही है तो एनिवेज आज की डेट में फैक्ट ऑफ दी मैटर यह है कि सुप्रीम कोट में दो दिन के लिए एक बहुती इंटरिम तोर पे उस पे रोग लगाई है डिस्टी जैस के ओर्डर पे और दो दिन के अंदर बिस्टी डाउने इलाबाद हाई को मूफ करना है इलाबाद हाई कोट में इसकी बहस करें है बिलकुल हम रही है कोट जा रहे है जो एक बता रहा हूं के इन सरकार के जो वकील ते आर्केलोजिकल सर्वाफ इंडिया की मिस्टर तुशार मेंतर साथ सौलिस्टर जनरर अफ इंडिया उन्होंने सुप्रीम कोट क अप्राइस किया कि ये सर्वे में मेजरमेंट हो रहा है मैपिंग हो रही है और बिना नॉन इन्वेजिव मेथर्ड से सर्वे हो रहा है एक बिट तक अभी नहीं हिलाई गई है कोई अभी तक इसकेवेशन नहीं हुआ और गलत स्टेटमेंट्स दिये जा रहे है एंजुमन इंतिजामेंग तरफ से बड़ी क्यों मुझे देखे मैं मैं से इतना कहना चाहता हूँ कि ग्यान व्यापी का सच आर्केलोजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से ही निकलेगा और हम इलाबाद हाई को को परसुएट करेंगे जितनी हमें ईश्वन ने शक्ती दी है ये समझाने के लिए कि इस ओर्डर में कोई गलती नहीं है इलाबाद हाई कोड के इस ओर्डर में और साती साथ इलाबाद हाई कोड इसको मेरिट पर दुबारा एक्जामिन करेगा जो सुप्रीम कोड की रोग कि उनका यह था कि हमने फ्राइडे को साड़े चार बज़े और पता चलाए और हम दो दिन में तयार करके नहीं पहुच पाए इसलिए दो दिन की रोख है और दो दिन के अंदर जब वो इलाबाद हाई को जाएंगे मैं आप लोग के सामने बताना चाहता हूं कि हम लोग भी कि अपर किसी भी प्राइड प्राइड को